चाइना इस इकोल टू ओ एम जी पहली बार चांद पर कोई पौधा उगाया गया है सुनने में शायद थोड़ा हटपटा सा लगेगा लेकिन चाइना ने इस बार फिर कुछ अलग करके दिखाने की कोशिश की है चाइना ने इस बार चंद्रमा पर एक पौधा उगाया है और ये पहली बार है कि चांद पर कोई पौधा उगाया गया है चीन के नैशनल स्पेस एड्मिनिस्ट्रेशन ने कहा कि चैंग 4 या चैंग 4 मिशन ने कापास का पौधा उगाने में सफलता हासिल कर ली है अंतिरिक्ष रिसर्च के छित्र में यह एक महत्वपूर्ण कदम माना जा रहा है कि पहली बार चंद्रमा पर किसी देश ने एक पौधा हो गाया है चौंकिंग युनिवोसिटी के वैज्ञानिकों ने बताया कि हमने पानी और मिट्टी से भरा एक डिबबा भेजा था यह कोई 18 सेंटीमीटर का है इसके अंदर कपास आलू और सरसू के बीज के साथ साथ फ्रूट फ्लाई के अंडे और इस्ट भी भेजे गए हैं युनिवोसिटी ने बताया कि अंतरिक शियान से भेजी गई तस्वीरों में देखा गया है कि कपास के अंकूर बढ़िया तरीके से विक्सित हो रहे हैं लेकिन अब तक अन्य पोधों की बीजों को अंकूरित होने की खबर नहीं आई है चीन ने तीन जनवरी को चंद्रमा के पिछले हिस्से पर जो की धर्ती से नजर नहीं आता है अपना स्पेस्क्राफ चीन फोर या चांगी फोर उतारा चांद के इस हिस्से पर पहली बार किसी स्पेस्क्राफ ने लेंडिंग की है धर्ती से चांद का एक हिस्सा नजर आता है ऐसा इसलिए क्योंकि जिस गती से चांद धर्ती का चक्कर लगाता है उसी गती से वह अपनी धूरी पर भी घूमता है ऐसे में उसका दूसरी तरफ का हिصसा कभी भी धरती के सामने नहीं आपाता अब तक अमेरिकान, रूस और चीन ही चांद के उस हिससे पर स्पेसक्राफ उतार सके हैं वज्यानिकों का मानना है कि मून पर यानी कि चांद पर कठोर परिस्थितियों के प्रियोग के बाद सबी पौधों की बीच जैसे के तैसे हैं पौधों को उगाने के लिए सबसे पहले बीजों को गोला कर तीन के कंटेनर में रखा गया यह सभी कंटेनर तीन किलो भारी और साथ इंच लंबे थे इनका डिजाइन चौंकिंग विश्विधाले के विशशग्यों ने ही किया इन् एक मिनी एयर कंडिशनल सिस्टम से सजाया गया था 0.8 लीटर वाले इस कंटेनर को विशेश रूप से विक्सित अलिमूनियम स्टील की धातू से बनाया गया वीजों के साथ साथ कंटेनर में पानी मिटी और एक पोशवतक्व समाधान हवा एक छोटा सा कैमेरा डाटा ट् तरिये सूर्य की किर्णे इसके अंदर प्रवेश कर सकेंगी और इसे अच्छा जो पोशक है वो मिल पाएगा यू तो एस्टरनॉट पहले भी इंटरनेशनल स्पेस सेंटर में पौधे उगा चुके हैं जबकि चीनी एस्टरनॉट जिन्हें ट्राइकनॉट्स भी कहा जात है उन्होंने भी चीनी अंतरिक्ष लैब तियांग यौंग दो पर चावल और एरडॉप्सिक्स उगाए थे लेकिन वे एक्सपेरिमेंट धर्ती की करीबी कक्षा में किया गया था जो धर्ती से मात्र 400 किलोमेटर की उचाई पर था चीनी निउज एजनसी शिन्हुआ ने बताया कि चांद का परियावरन लगबग धर्ती से 3,80,000 किलोमेटर उपर है और ये बहुती जादा जटिल भी है साथी चांद पर गुर्तवाक्षन और धर्ती के गुर्तवाक्षन का मात्र 16 फीजदी है जो प्रोजेक्ट की सफलता में एक बड़ी बाधा साबित हो सकता ह माना जह रहा था कि चांद के कठीन मौसम में जीवन का फलना फुलना मुश्कल साबित हो सकता है क्योंकि यहां का तापमा नियूंटम माइनस 100 डिग्री सेलसियस से लेकर अधिक तम 100 डिग्री सेलसियस के लगता है लेकिन अब इन इतना भी मुश्किल नहीं है इस प्रियो करने का प्रयास करेंगे जिस वज़े से पौधों को उगने में मदद मिलेगी तो यार यूं तो चाइना ने ये एक बहुत ही बढ़ा काम करके दिखाया है कि चांद की सतह पर या चांद में एक पौधे को उगाना कोई छोटी बात नहीं है लेकिन देखने वाली बात ये तो लाइक करें दोस्तों के चांद शेयर करना ना भूले नए आये हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब बटन दबाकर बैल जरूर दबाएं थाके सारे लेटेस्ट वीडियो और न्यू जितनी भी नोटिफिकेशन्स है आपको मिल जाएं